Hello student, welcome to my channel. और आज मैं BASIC ELECTRICAL ENGINEERING का लेक्चर नंबर 30 लेकर आया हूँ। ये जो लेक्चर होगा मेरा, ये चैप्टर नंबर 3 का Battery जो है उसका थर्ड पार्ट होगा। और इस वीडियो के अंदर जो मैं टॉपिक लेने वाला हूँ वो आपके सामने है। इनको जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आने वाली जो वीडियो होंगी उनके अंदर इन्हीं का उपयोग किया जाएगा। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि मेरी इस वीडियो को पूरी देखना और ये जो टॉपिक है इनके बारे में आप ज़रूर जानना। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आपके सामने लिखा है Electrolyte. देखो Electrolyte होता क्या है। हम जब Battery बनाते हैं तो इसके अंदर, Battery के अंदर जो हम, जो कंटेनर होता है, कंटेनर, ये आपके सामने मैं कंटेनर बना रहा हूँ। हम पहले सेल के बारे में पढ़ चुके हैं। सेल में क्या पढ़ा है कि सेल जो है केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलती है, ठीक है। तो वो जो एनर्जी है, चाहे वो केमिकल की हो चाहे वो इलेक्ट्रिकल की हो, वो हमें किससे प्राप्त होती है? वो हमें होती है रिएक्शंस के द्वारा प्राप्त। और वो रिएक्शन किस में होती है? वो रिएक्शन हमारी होती है Electrolyte में, ठीक है। तो अब Electrolyte आपको पता चला कि Electrolyte क्या होती है। अब हम इसे अपनी डेफिनेशन में बताएँ तो Electrolyte वे लिक्विड फॉर्म में पदार्थ होते हैं जिनमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर उनके अंदर रासायनिक प्रक्रिया, रासायनिक परिवर्तन या फिर रासायनिक क्रियाएं होती हैं, ठीक है। तो ये पदार्थ क्या होते हैं? Electrolyte कहलाते हैं। तो ये जो आपके सामने लिखा है देखो, ये है हमारा केमिकल एनर्जी और इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो सेल के अंदर क्या है कि केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलती है, जिसके कारण जिसके अंदर रिएक्शंस होती हैं और ये रिएक्शनों के द्वारा ही एनर्जी बनती है, केमिकल हो चाहे इलेक्ट्रिकल हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो दिखा है ये हमारा Electrolyte ही है, ये Electrode है। जब हम यहाँ पे धारा अप्लाई करते हैं तो क्या होता है, इस Electrolyte के अंदर केमिकल रिएक्शंस होती हैं, तो जिसके कारण रासायनिक क्रिया के कारण जो यहाँ पे हमने पोटेंशियल दिया है वो इस पर और इस पर इकट्ठा हो जाता है।
Battery हटाने के बाद जो भी पोटेंशियल हमारा इस Electrolyte में केमिकल के रूप में इकट्ठा हुआ है, उसे हम इलेक्ट्रोडों के अक्रॉस कोई भी लोड लगाकर केमिकल रूप में प्राप्त कर सकते हैं, या फिर ऐसे कह लो केमिकल एनर्जी को हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी में लोड के अक्रॉस प्राप्त कर लेते हैं।
ठीक है। तो मैं इसकी डेफिनेशन लिख देता हूँ आपको। देखो डेफिनेशन कुछ इस प्रकार है। वे पदार्थ जो द्रव्य अवस्था में होने पर उसमें धारा प्रवाहित करने पर रासायनिक प्रक्रिया या रासायनिक परिवर्तन होता है, Electrolyte कहते हैं। Electrolyte को हम हिंदी में कहते हैं विद्युत अपघट्य या फिर हम विद्युत विश्लेष्य भी कहते हैं, ठीक है। अब जो विद्युत अपघट्य के रूप में हम प्रयोग करते हैं पदार्थों को, वो हमारा होता है copper sulphate, sodium chloride NaCl, sulphuric अम्ल H2SO4 और ये HCl है, हाइड्रोक्लोराइड। और भी हो सकते हैं, तो ये सब हमारे जितने भी ये हमारे विद्युत अपघट्य हैं। जो हम Battery के अंदर विद्युत अपघट्य लेते हैं तो वो ये आपको याद रखना है। मैं लिख देता हूँ पहले, देखो नोट पॉइंट मैंने लिख दिया है, इसमें लिखा है एच टू एस ओ फोर को प्रयोग में लाने के लिए। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे एच टू एस ओ फोर को Electrolyte के रूप में प्रयोग कर रहे हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि एक भाग एच टू एस ओ फोर का लेंगे और तीन भाग हम जल, मतलब कि आँसू जल, आँसू जल को हम कहते हैं डिस्टिल वाटर। इसका जो सूत्र होता है वह डी टू होता है। तो देखो यहाँ पे मैंने लिखा है, यदि हम इस बीकर के अंदर एक गिलास H two H two S O four मतलब कि सल्फ्यूरिक हम लेंगे एच टू एस ओ फोर, तो हम क्या करेंगे इसके अंदर एक भाग तो एच टू एस ओ फोर का और तीन भाग किसका हो गया हमारा आँसू जल का डी टू ओ। तो जो हमारा ये लिक्विड बनेगा इसे हम Electrolyte कहेंगे और ये Battery के लिए फिर प्रयोग में लाया जाएगा। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने सेकंड टॉपिक पर, जो कि हमारा होगा Electrode. देखो Electrode, इस Electrode को मैं चित्र के द्वारा समझाता हूँ। जैसे मैंने अभी पीछे एक चित्र बनाया था, यहाँ पर हमने क्या कहा, ये Electrolyte लिया, ये दो Electrode है, ये का एक प्लस होगा एक माइनस होगा, क्योंकि हम इसे Battery से जोड़ेंगे, किसी भी सोर्स से जोड़, माइनस और प्लस। तो क्या है ये Electrode क्या करते हैं, जो ये जो विद्युत धारा यहाँ से आएगी ये इसके द्वारा Electrolyte में जाएगी। कहने का मतलब है ये कंडक्टर होंगे। तो इसे हम प्रयोग क्यों करते हैं Electrode को, क्योंकि ये जो Electrode है इनके अंदर विद्युत धारा प्रवाहित होने पर इसके अंदर कोई रासायनिक परिवर्तन नहीं होता। देखो मैंने क्या कहा, ये Electrode है केवल, ना कि प्लेटें। ठीक है, प्लेटें अलग होती हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। ठीक है, लेकिन फिलहाल यहाँ पे ये ध्यान रखना कि ये जो है ना, ये हमारे Electrode है। Electrode क्या होता है कि इसके अंदर जब धारा प्रवाहित होते हैं तो इसके अंदर कोई रासायनिक परिवर्तन नहीं होता। तो मैं इसकी डेफिनेशन लिख देता हूँ। देखो मैंने जैसे डेफिनेशन में लिखा है, ये वे चालक होते हैं जिनमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर कोई रासायनिक परिवर्तन नहीं होता। मतलब कि ये जो Electrode होंगे इनके अंदर विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो कोई भी रासायनिक परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि रासायनिक परिवर्तन जो होगा वो Electrolyte में होगा, ना कि Electrode पर। Electrode क्या करेंगे, बस केवल ये जो विद्युत धारा है इसे अपने में से Electrolyte में प्रवाहित करेंगे। जो Electrode के लिए हम प्रयोग करते हैं वो ग्रेफाइट धातु होती है, कार्बन हो सकती है, कॉपर, एल्यूमिनियम या फिर जितनी भी ठोस धातु होते हैं उनका प्रयोग हम Electrolyte के रूप में कर सकते हैं। ठीक है, तो अब हम चलते हैं अपने तीसरे टॉपिक पर, Electrolysis. देखो Electrolysis क्या होता है, जैसे कि हम इसका अगर संधि विच्छेद करें, संधि विच्छेद में पता चलता है।
तो हम संधि विच्छेद करके हमें पता चलता है कि ये बनता है Electrolysis, Electrolysis प्लस एनालिसिस। मतलब कि इलेक्ट्रो मतलब होता है कि इलेक्ट्रॉन, मतलब कि धारा से हम कह सकते हैं कि धारा जिसमें प्रवाहित होती है वो हमारा क्या होता है, हमारा विद्युत अपघट्य होता है। और एनालिसिस क्या होता है हमारा कि विद्युत धारा प्रवाहित होने के बाद जो उस विद्युत अपघट्य के अंदर क्या प्रक्रिया हो रही है, क्या रासायनिक क्रिया हो रही है, उसी का एनालाइज करना हमारा क्या, क्या कहलाता है, Electrolysis कहलाता है। तो मैं पहले इसकी डेफिनेशन लिख देता हूँ। तो देखो डेफिनेशन में लिखा है कि विद्युत अपघट्य जो कि लिक्विड फॉर्म में होगा, में धारा प्रवाहित करने पर जो रासायनिक क्रिया होती है, ठीक है, उसे ही हम विद्युत अपघटन या फिर हम Electrolysis कहते हैं। मतलब मैं इसे एक चित्र से आपको समझा रहा हूँ। देखो ये हमारा कोई Electrolyte भरा हुआ है, इसके अंदर हमने क्या Electrode डाले और यहाँ विद्युत धारा प्रवाहित करी, प्लस और माइनस, यहाँ कोई Battery लगाकर हमने यहाँ विद्युत धारा प्रवाहित करी, तो इसके अंदर विद्युत धारा प्रवाहित होगी तो Electrolyte के अंदर कुछ रिएक्शन होगी। तो ये क्या रिएक्शन हो रही है, रिएक्शन हो रही है, लेकिन क्या हो रही है इसी का एनालाइज करना, ठीक है, ये हमारा क्या था, Electrolysis ही कहलाता है। अब हम चलते हैं अपने चौथे टॉपिक की तरफ। देखो BASIC principal of Electrolysis, ये मैंने टॉपिक क्यों लिया। सबसे पहले जो हम आगे पढ़ेंगे बैटरियों के बारे में, और बैटरियों के अंदर जो प्लेटें होती है वो हम कैसे बनाते हैं, ठीक है, और उसके अंदर क्या-क्या प्रक्रिया होती है, तो वो सब समझने के लिए हमें इस टॉपिक को समझना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले इस टॉपिक को समझाने के लिए मैं एक, अ, चित्र बना लेता हूँ। देखो मैंने ये जो आपके सामने चित्र बनाया है इसके अंदर ये दो Electrode है, सी Electrode, और यहाँ पर एक Battery है, Battery सोर्स, जो कि पॉजिटिव टर्मिनल इसका इधर है और नेगेटिव टर्मिनल इसका इधर है, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, और यहाँ एक बीकर है। तो इसके अंदर क्या है, ये, ये Electrolyte है। Electrolyte मैंने बताया कि जिसके, जिसमें क्रिया होती है, सही है, विद्युत धारा प्रवाहित करने पर रिएक्शंस होती हैं। और ये जो Electrode है जो हमारा पॉजिटिव Battery के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा है, ये हमारा कहलाता है एनोड, एनोड। और जो नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ है ये हमारा कहला, अ, कहलाता है cathode, C A T H O D E, ये हमारा कैथोड कहलाता है और ये हमारा एनोड कहलाता है। तो देखो यहाँ पे समझने की बात क्या है। अब यहाँ पे Electrolyte के रूप में हम लेते हैं एच टू एस ओ फोर को।
जब हम इसमें धारा प्रवाहित करते हैं तो हमारा जो Electrolyte था एच टू एस ओ फोर, तो देखो ये दो आयनों में टूट जाता है। यहाँ से हमें पता चला Electrolyte में जब धारा प्रवाहित करते हैं तो जो एच टू एस ओ फोर है वो हमारा दो आयनों में टूट जाता है, मतलब कि आयनों में टूट जाता है। तो आयन क्या होंगे, एक पॉजिटिव आयन में टूटेगा और एक नेगेटिव आयन में टूटेगा, ठीक है। तो ये जो पॉजिटिव आयन होगा वो नेगेटिव Electrode की ओर जाएगा, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है। तो नेगेटिव Electrode की ओर देखो क्या गया, हाइड्रोजन आयन गया, क्योंकि वो पॉजिटिव है। और जो हमारा सल्फेट है S O four two negative, तो यहाँ पे नेगेटिव है देखो, तो इस पॉजिटिव Electrode की ओर क्या जाएगा, एस ओ फोर जाएगा, S O four two negative. तो ये जाकर क्या होगा, ये उदासीन हो जाएंगे, क्योंकि ये पहले से ही नेगेटिव है और ये पॉजिटिव चला गया, तो ये इस Electrode पर जाकर दोनों ही ये उदासीन हो जाते हैं। कहने का मतलब इनके ऊपर कोई चार्ज नहीं होगा, तो ये इस पर इकट्ठे हो जाएंगे। इकट्ठे होने का मतलब क्या है, ये जो एच टू एस ओ फोर है वे टूटकर Electrode पर जमा हुए हैं। और इसी प्रक्रिया को हम जो है ना प्लेटों को बनाने के लिए प्रयोग करते हैं। अब यहाँ पे मैं एक और चीज़ लिखवा देता हूँ जो कि इम्पोर्टेंट है, कैटायन किसे कहते हैं, कैटायन और एनायन। जो आयन कैथोड की ओर जाते हैं उन्हें कैटायन कहते हैं। तो देखो कैथोड की ओर क्या जा रहा है, हाइड्रोजन, तो ये हमारा क्या हो गया, हाइड्रोजन हमारा हो गया कैटायन, हाइड्रोजन कैटायन हो गया। और जो सल्फेट है, अब देखो एनायन में देख लो, जो आयन एनोड की ओर जाते हैं, तो जो आयन एनोड की ओर जाते हैं उन्हें हम एनायन कहते हैं। तो देखो एनोड की ओर जा रहा कौन है, वो एच टू एस ओ फोर जा रहा है, तो ये हमारा क्या होगा, ये हमारा एनायन कहलाएगा, S O four two negative. तो हमारा एनायन की तरह कार्य करता है S O H two S O four, और जो कैटायन की तरह कार्य करता है वो एच पॉजिटिव करता है। तो आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और मेरे channel RK_RAJ_OFFICIAL को subscribe जरूर कर देना ऐसी ही वीडियो पाने के लिए। Thanks for watching.